नमस्कार दोस्तों, welcome back to another episode of Outwitting the Stars. आज हम बात करने वाले हैं रुद्राक्ष के बारे में। रुद्राक्ष जो होते हैं वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। रुद्राक्ष एक सीड होता है और ये जो पेड़ हैं वो यूजुअली नॉर्थ ऑफ इंडिया में पाए जाते हैं, कुछ केरला में, तमिलनाडु में भी पाए जाते हैं। तो उसका जो सीड होता है वो होता है रुद्राक्ष। और रुद्राक्ष के जो वर्टिकल लाइंस होते हैं उनको हम कहते हैं रुद्राक्ष के मुख। और ये जो मुख होते हैं, नंबर ऑफ मुख के अनुसार अलग-अलग रुद्राक्ष अलग-अलग प्लैनेट के साथ कनेक्ट करके देखा जाता है और उस अनुसार उस रुद्राक्ष का प्रयोग किया जाता है इन mala, in wearing as an ornament. और उसके अलावा कुछ लोग जो है आमलेट, ब्रेसलेट ऐसे भी पहनते हैं और अलग-अलग संख्या में रुद्राक्ष पहने जाते हैं और संन्यासी वगैरह लोग इसको बहुत ज़्यादा पहनते हैं। तो रुद्राक्ष एक सीक्रेट चीज़ मानी जाती है और इसको अलग-अलग प्लैनेट से, अलग-अलग देवी देवताओं से जोड़कर देखा जाता है। तो आज हम रुद्राक्ष की बेसिक जानकारी लेने वाले हैं। रुद्राक्ष के बारे में जेनरिक चीज़ पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि रुद्राक्ष एक विरक्ति और वैराग्य को दिखाने वाला जो है एक वस्तु है और इसीलिए इसको बहुत ज़्यादा अगर आप मालाएं पहनते हैं, ब्रेसलेट, आमलेट वगैरह पहनते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी मैरिड लाइफ और फाइनेंशियल लाइफ में कुछ क्राइसिस आपको नजर आएंगे। तो जो सन्यासी हैं, रिटायर्ड हैं, काफ़ी बूढ़े हो चुके हैं, ऐसे लोगों को ही इसका प्रयोग करना चाहिए। बच्चों को, स्त्रियों को इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए। और रेमेडी के तौर पे जब आप पहनते हैं, यानी कि किसी प्लैनेट से संबंधित आप रुद्राक्ष पहनना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ एक, दो या ज़्यादा से ज़्यादा तीन आपको रुद्राक्ष पहनने चाहिए और वो बड़े साइज वाले होते हैं तो वो आप पहन सकते हैं। जाप करने के लिए या पहनने के लिए आप बहुत ज़्यादा रुद्राक्ष के आभूषण पहनना वो ठीक नहीं होता है, उससे काफ़ी खराब ही रिजल्ट्स आते हैं। तो इसलिए इतने ज़्यादा रुद्राक्ष नहीं पहनने आपको, जितना सिलेक्टिव आपके काम का है उतना ही आपको पहनना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला जो रुद्राक्ष है, सूर्य के हिसाब से जाएंगे हम, तो सूर्य का रुद्राक्ष होता है एकमुखी रुद्राक्ष। और एकमुखी रुद्राक्ष बहुत ऑस्पिशियस माना जाता है। sun जो है वो अथॉरिटी को, रॉयल्टी को और कॉन्फिडेंस को दिखाता है। तो यही सारी चीज़ें आपको एकमुखी रुद्राक्ष से प्राप्त होती हैं। तो आप एकमुखी रुद्राक्ष पहन सकते हैं, रविवार के दिन पहन सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा आपको जो है अभिषेक, मंत्र ये वो करने की ज़रूरत नहीं है। सीधा इसको लाइए, गोमूत्र में जो है बारह घंटा चौबीस घंटा इसको डिप करके रखिए और पहन लीजिए। चांदी के या सोने के चेन में आप उसको डलवा सकते हैं और पहन सकते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आपको नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, आपको शराब नहीं पीनी चाहिए, आपको प्याज और लहसुन नहीं खाना चाहिए और बहुत सारे नियम बताए जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। रादर रुद्राक्ष जो है वो आपको प्योरीफाई करता है, चाहे आप जो भी करते हो। आपकी अगर कोई गलत आदतें हैं तो ये रुद्राक्ष पहनने से या कोई भी रुद्राक्ष पहनने से वो गलत आदतें छूटने में आपको मदद मिलेगी। तो इसीलिए आपको पहनना चाहिए, ज़्यादा आपको लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर चंद्रमा के लिए जो है वो दो मुखी रुद्राक्ष पहना जाता है और यहाँ पर और एक टाइप होता है रुद्राक्ष का, उसको बोलते हैं गौरी शंकर रुद्राक्ष। तो ये दो टाइप के रुद्राक्ष पहने जाते हैं फॉर चंद्रमा। उसके बाद मंगल के ऊपर आते हैं हम। मंगल के लिए पहना जाता है नौ मुखी रुद्राक्ष।
नौमुखी रुद्राक्ष से मंगल के जितने भी फल हैं वो बूस्ट होते हैं। तो जैसे सूर्य अथॉरिटी, पावर, कॉन्फिडेंस को दिखाता है, चंद्रमा हार्मोन्स को, mind को, मेंटल पीस को, इमोशंस को, मदर को दिखाता है। mars जो है वो विल पावर को, फिजिकल स्ट्रेंथ को, स्टेमिना को और अपने फ्रेंड सर्कल को दिखाता है। तो इन सारी चीज़ों के लिए नौमुखी रुद्राक्ष पहना जाता है। उसके बाद हम आते हैं गुरु पे। गुरु के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष पहना जाता है। यहाँ पर एक एडिशनल टिप यह है कि पांच मुखी रुद्राक्ष कभी भी सिंगल नहीं पहनना चाहिए। अगर आप सिर्फ एक पांच मुखी रुद्राक्ष पहनते हैं तो उससे कोई रिजल्ट नहीं आते या खराब रिजल्ट आते हैं। और अगर आप तीन के कॉम्बिनेशन में पहनते हैं, यानी कि पांच मुखी रुद्राक्ष के एक दो तीन, तीन पांच मुखी रुद्राक्ष अगर आप साथ में पहनते हैं तभी वो आपको अच्छे रिजल्ट्स देता है, अन्यथा नहीं देता है। ये मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, आप इसको मान सकते हैं या नहीं मान सकते हैं। तो ये गुरु का रिजल्ट बढ़ाता है। गुरु का रिजल्ट होता है रिलेटेड टू आध्यात्मिकता, स्पिरिचुअलिटी, मेडिटेशन, पूजा पाठ, और उसके साथ में हायर education, education इसमें भी मदद करता है और शादी और बच्चे होने से रिलेटेड भी मदद करता है। उसके बाद हम आते हैं शनि पे। शनि के लिए पहना जाता है सातमुखी रुद्राक्ष। सातमुखी रुद्राक्ष पहना जाता है शनि के लिए अगर आपके कोई कोर्ट बैटल्स हैं, अगर आप माइनिंग से रिलेटेड, लेदर से रिलेटेड, ऑयल से रिलेटेड और समुद्र से रिलेटेड, नेवी, मर्चेंट नेवी से रिलेटेड ऐसा कोई भी काम करते हैं, पॉलिटिक्स में है तो, या लॉ करते हैं, जज हैं, लॉयर हैं, तो ऐसी फील्ड्स में भी शनि जो है वो आपको रिजल्ट अच्छे देता है। तो वहां पर ये रुद्राक्ष आप पहन सकते हैं, सातमुखी रुद्राक्ष। उसके बाद हम आते हैं बुध ग्रह पे। बुध ग्रह के लिए चार मुखी रुद्राक्ष पहना जाता है और बुध ग्रह जो है वो कम्युनिकेशन स्किल्स को दिखाता है, मेमोरी को दिखाता है, ओरेटरी को दिखाता है, सेल्स मार्केटिंग से रिलेटेड अगर आप कोई काम करते हैं, आपको वाइवास बहुत देने पड़ते हैं, अगर आप टीचर हैं, बोलना बहुत पड़ता है, तो ऐसे सारे प्रोफेशंस में ये चार मुखी रुद्राक्ष काम करता है। और इसके बाद आते हैं हम शुक्र ग्रह पे। शुक्र ग्रह के लिए छह मुखी रुद्राक्ष बहुत काम करता है। ये जो है रुद्राक्ष बड़ा ही कारगर है उन लोगों के लिए जो स्टूडेंट्स हैं, यानी बच्चे हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दे रहे हैं, उन सबके लिए छह मुखी रुद्राक्ष मैं यूनिवर्सली सबको बताता हूँ। जो भी स्टूडेंट हैं, एग्जाम दे रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, उन सबको छह मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। छह मुखी रुद्राक्ष जो है उसके ऊपर अगर आप प्रज्ञा विवर्धन स्तोत्र का पाठ करते हुए जल का अभिषेक करते हैं और उसको पहनते हैं तो उससे आपकी जो प्रज्ञा है, यानी कि आपकी याद रखने की क्षमता, बोलने की क्षमता, आपकी बेसिकली स्टडी करने की क्षमता, परीक्षा में अपीयर होने की क्षमता, और जो लास्ट मिनट एग्जाम जिटर्स होते हैं, डर लगता है, पैनिक होते हैं लोग, एंग्जाइटी होती है एग्जाम की, तो ये सारी चीज़ों को डील करने में मदद करता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है। बहुत सारे लोगों का मैंने ये देखा है कि वो छह मुखी रुद्राक्ष पहनने से पहले वो लोग जो हैं इंजीनियरिंग में फेल हो रहे थे और पाँच पाँच छः छः सब्जेक्ट्स में फेल हो रहे थे और फिर बाद में वो लोग फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन से पास भी हुए। तो ऐसे मेरे खुद के कुछ क्लाइंट्स हैं, उनका अनुभव है, बाकी आप खुद पहन के अनुभव ले सकते हैं। और ये जो रुद्राक्ष है उसको आपको पहनना चाहिए और इसको अभिषेक करते रहना चाहिए आपको, जैसा मैंने आपको बताया।
उसके बाद हम आते हैं rahu पे। rahu के लिए पहना जाता है आठ मुखी रुद्राक्ष। आठ मुखी रुद्राक्ष rahu का होता है और rahu जो है वो पॉलिटिक्स को दिखाता है, गवर्नमेंट जॉब्स को दिखाता है, इंश्योरेंस सेक्टर को दिखाता है, बैंकिंग सेक्टर को दिखाता है और उसके साथ साथ जितने भी आप समझ सकते हैं कि इंटॉक्सिकेशन से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट्स होते हैं, सर्विसेज होती हैं, तो वहाँ पर ये काम करता है। यानी कि चाय कॉफ़ी हो या फिर आपका कोई बार हो, आप टोबैको और सिगरेट बेचते हो, तो इन सारी चीज़ों में ये rahu आपको हेल्प करता है। तो rahu आठ मुखी रुद्राक्ष आप पहन सकते हैं जब इन सारे प्रोफेशन से रिलेटेड अगर आपका कोई बिजनेस है, जॉब है, जो भी है। और ketu पे आते हैं। ketu का होता है रुद्राक्ष तीन मुखी रुद्राक्ष। तो अगर आप ऑकल्ट में जाना चाहते हैं, इसोटेरिक चीज़ों में जाना चाहते हैं, लीगल बैटल्स में जीतना चाहते हैं और अगर आपके बाकी कुछ हेल्थ इश्यूज वगैरह आ रहे हैं, बुरी नज़र से बचना चाहते हैं, तो तीन मुखी रुद्राक्ष आप पहन सकते हैं। ये ketu का होता है। ओके, अब रुद्राक्षों में नौ ग्रहों के रुद्राक्ष तो हमने जान लिए। अब यहाँ पे रुद्राक्ष में भी जेमस्टोन की तरह ये देखना जरूरी होता है कि वो जो ग्रह है वो आपके चार्ट में अनुकूल होना चाहिए, प्रतिकूल नहीं होना चाहिए। यानी कि जो भी रुद्राक्ष आप पहनना चाहते हैं उसका जो ग्रह है वो आपकी लग्न कुंडली में छठे, आठवें या बारहवें घर में बैठा हुआ नहीं होना चाहिए, छठे, आठवें और बारहवें घर का स्वामी नहीं होना चाहिए और वो आपका बाधकेश या मारकेश नहीं होना चाहिए। और ये जो सारे मारकेश, बाधकेश इत्यादि वीडियोज हैं वो मैं पहले डाल चुका हूं, आप उसको देख सकते हैं। और इसके अनुसार जो अनुकूल ग्रह हैं उन्हीं के रुद्राक्ष आपको पहनने चाहिए। रुद्राक्ष में आपको बहुत ज़्यादा मंत्र पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको स्पेसिफिक डे पे स्पेसिफिक आवर्स में पहनना है ऐसा भी कुछ नहीं है। किसी भी दिन पहन सकते हैं, नहा धो के आपको पूजा या दिया जला के आपको पहन लेना चाहिए। ओके, उसके बाद आपको ये समझना है कि बहुत ज़्यादा इसमें नियम फॉलो करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रुद्राक्ष ही आपको प्योरीफाई करता है, तो आपको और बाकी की चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। रुद्राक्ष कंपैरेटिवली यूजुअली जो है जेमस्टोन से थोड़े चीपर होते हैं। कुछ कुछ रेयर रुद्राक्ष होते हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, जैसे कि गौरी शंकर है या तेरह मुखी, ग्यारह मुखी, इस तरह के भी रुद्राक्ष होते हैं, इक्कीस मुखी भी रुद्राक्ष होते हैं। तो ये कुछ रेयर रुद्राक्ष होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। नौ मुखी रुद्राक्ष वगैरह भी काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाते हैं, मतलब उसमें रेड कोरल आ ही जाता है। तो फिर भी अगर आप रुद्राक्ष पहनना चाहते हैं तो रुद्राक्ष पहन सकते हैं। और उसके बाद और एक चीज़ इसमें यह है कि प्लास्टिक के बने हुए सिंथेटिक बहुत सारे रुद्राक्ष मिलते हैं। तो अगर, अगर राह चलते किसी मंदिर वंदिर के बाहर रास्ते पे बैठकर कोई रुद्राक्ष बेच रहा है तो कतई मत खरीदना, क्योंकि वो नकली ही होंगे। तो ऑथेंटिक रुद्राक्ष खरीदने हैं आपको। अगर आप अपना हॉरोस्कोप देखकर उसके अनुसार पहनना चाहते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। रुद्राक्ष मैं भी आपको दे सकता हूं। हालांकि मैं डायरेक्टली नेपाल से आने वाले रुद्राक्ष देता हूं। कुछ ऐसे रुद्राक्ष होते हैं जो इंडोनेशियन भी होते हैं, तो ये नेचुरल रुद्राक्ष होते हैं। और अगर आप ये मुझसे लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, लेकिन ये ट्रस्ट पे आपको लेने होंगे क्योंकि इसमें लैब सर्टिफिकेट वगैरह नहीं होते हैं। लेकिन आप अगर पता भेज देंगे, अपना नाम पता भेज देंगे और पैसे भेज देंगे तो आपके नाम पे मैं वो रुद्राक्ष भेज दूंगा। और जैसा मैंने जेमस्टोन में कहा वैसे ही सेवन स्टेप एक्टिवेशन प्रोसेस वो इस रुद्राक्ष पे की जाएगी और आपके नाम पते पे कुरियर आ जाएगा आपको, ठीक है। और फिर आप अपने पास जब वो आ जाएगा तो वहाँ पे आप चांदी की चेन में इसको डलवा सकते हैं, सोने की चेन में डलवा सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा है उसके अनुसार आप इसके साथ कर सकते हैं। ज़्यादातर जो मेरे पास से आने वाले रुद्राक्ष हैं वो हाफ इंच या वन इंच के होते हैं। कुछ कुछ इसमें जैसे आठ मुखी नौ मुखी है तो वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाते हैं, जब वो आधे एक इंच के होते हैं तो वो थोड़े छोटे हो सकते हैं। और चार मुखी छः मुखी यूजुअली आधे से एक इंच के बीच में होते हैं, तीन मुखी भी काफ़ी बड़े आपको मिल जाते हैं। और बाज़ार में ये जो मिलते हैं वो मिलते हैं हज़ारों की कीमत में, लेकिन बहुत सारे इसमें से जो रुद्राक्ष हैं वो मैं आपको लेस देन वन थाउजेंड में भी दिलवा सकता हूँ, including seven step activation process and including with courier cost. तो अगर आप लेना चाहते हैं तो मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको ईमेल आईडी मिल जाएगा। अगर आपको Facebook या INSTAGRAM से देखना है तो वहाँ पे जाके वहाँ से भी आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। ओके, या फिर अगर मैं लाइव आता हूँ तो लाइव में भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये थी रुद्राक्ष की जानकारी। रुद्राक्ष भी आप पहन सकते हैं, बहुत इफेक्टिव होते हैं और इससे भी काफ़ी आपके जो प्रॉब्लम्स हैं वो कटने में मदद मिलती है। लेकिन सिर्फ रेमेडी के लिए और प्लैनेट देखकर ही रुद्राक्ष का प्रयोग आपको करना चाहिए। कभी भी बहुत बड़ी मालाएं, आमलेट, एंकलेट ये वो बहुत ज़्यादा नहीं पहनना चाहिए और जाप के लिए कभी भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ऐसे लोगों को जो जवान हैं, जिनकी शादी हुई है या शादी करना चाहते हैं, फाइनेंशियल ग्रोथ अभी तक हुई नहीं है, तो ऐसे लोगों को रुद्राक्ष का बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए। सिर्फ रेमेडी के लिए जो एक दो है उतने ही आपको पहनने हैं। ओके, तो ये था आज का हमारा episode of Outwitting the Stars. उम्मीद करता हूँ आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी और बाकी की जानकारी मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप रुद्राक्ष भी देख सकते हैं और पसंद करके खरीद सकते हैं। ओके, मिलते हैं अगले एपिसोड में विद और भी ज़्यादा धांसू इन्फॉर्मेशन। तब तक के लिए may God bless you all.